Current affairs के आज के एपिसोड में आपका स्वागत है। शुरू करते हैं पहला प्रश्न। सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? A doctor Arvind Panagariya, B Ritwik Ranjanam Pandey, C Nirmala Sitharaman, D doctor Subramanian Swamy. Answer doctor Arvind Panagariya. Explanation. NITI Aayog के पूर्व उपाध्यक्ष और वर्तमान कोलंबिया विश्वविद्यालय के प्रोफेसर डॉक्टर अरविंद पनगड़िया सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष के रूप में काम करेंगे। ऋत्विक रंजनम पांडे को आयोग का सचिव नियुक्त किया गया है। केंद्र सरकार द्वारा गठित सोलहवां वित्त आयोग संघ और राज्यों के बीच करों के बंटवारे, राजस्व अनुदान और राज्य के वित्त आयोगों द्वारा की गई सिफारिशों के आधार पर राज्य में पंचायतों और नगर पालिकाओं के संसाधनों के संपूरण के लिए राज्य की संचित निधि को बढ़ने के लिए आवश्यक उपायों पर अपनी सिफारिश देगा। अगला प्रश्न।
इसरो द्वारा लॉन्च किए गए एक्स-रे पोलारिमीटर सैटेलाइट XPoSat का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? एक, वायुमंडलीय स्थितियों का अध्ययन। बी, ब्रह्मांडीय एक्स-रे के ध्रुवीकरण का विश्लेषण। सी, अंतरिक्ष मलबे की निगरानी करना। डी, चंद्र सतह की विशेषताओं की जांच करना। आंसर, ब्रह्मांडीय एक्स-रे के ध्रुवीकरण का विश्लेषण। एक्सप्लेनेशन। इसरो ने नए साल के पहले ही दिन इतिहास रचते हुए एक्स-रे पोलारिमीटर सैटेलाइट XPoSat को श्रीहरिकोटा के सतीश धवन स्पेस सेंटर से लॉन्च किया। ये आकाशीय स्रोतों से एक्स-रे उत्सर्जन के अंतरिक्ष आधारित ध्रुवीकरण माप में अनुसंधान करने वाला इसरो का पहला समर्पित वैज्ञानिक उपग्रह है। इससे ब्लैक होल्स और सुपरनोवा जैसी सुदूर चीजों की स्टडी के लिए लॉन्च किया गया।
सांबा-जम्मू में दिव्यांगों के कौशल विकास, पुनर्वास और सशक्तिकरण के लिए समग्र क्षेत्रीय केंद्र CRC का उद्घाटन किसने किया गया? A doctor Virendra Kumar, B Sheetal Nanda, C Manoj Sinha, D doctor Rohinika Sharma. Answer Manoj Sinha. Explanation. केंद्र शासित प्रदेश जम्मू और कश्मीर के उपराज्यपाल श्री मनोज सिन्हा ने समावेशिता और सशक्तिकरण की दिशा में एक महत्वपूर्ण प्रगति को प्रदर्शित करने वाले एक महत्वपूर्ण कार्यक्रम में दिव्यांगों के कौशल विकास, पुनर्वास और सशक्तिकरण के लिए समग्र क्षेत्रीय केंद्र CRC के शुभारंभ के साथ CRC सांबा जम्मू पंडित दीनदयाल उपाध्याय राष्ट्रीय शारीरिक दिव्यांगजनों के लिए संस्थान PDUNIPPD में स्मारक पट्टिका का अनावरण कर CRC Jammu का आधिकारिक उद्घाटन किया। अगला प्रश्न।
हाई स्पीड वंदे भारत ट्रेनों के स्लीपर संस्करण का नाम क्या है? A express Divya, B Vande Bharat express, C express Bharat, D Amrit Bharat express. Answer Amrit Bharat express. Explanation. High speed Vande Bharat ट्रेनों के स्लीपर संस्करण को अमृत भारत एक्सप्रेस कहा जाता है। अमृत भारत एक्सप्रेस का उद्घाटन 30 दिसंबर को उत्तर प्रदेश के अयोध्या से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। इस ट्रेन में विभिन्न यात्रा आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए विशेष रूप से द्वितीय श्रेणी और स्लीपर श्रेणी के डिब्बे शामिल हैं।
अगला प्रश्न, हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक ने कोटक महिंद्रा बैंक के अध्यक्ष के रूप में किसे मंजूरी दी है? A Uday Kotak, B C S Rajan, C Prakash Apte, D Ashank Singh. Answer C S Rajan. Explanation. भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने हाल ही में कोटक महिंद्रा बैंक के अंशकालिक अध्यक्ष के रूप में सीएस राजन की नियुक्ति को मंजूरी दे दी है, जो वित्तीय संस्थान के लिए एक महत्वपूर्ण विकास है। राजन का कार्यकाल 1 जनवरी 2024 को शुरू होने वाला है, जो दो वर्ष की अवधि तक चलेगा।